हेलो बच्चों, तो आज हम लोग करेंगे exercise 3.5 का क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर टू में दिया है here are here are two different factors tree, मतलब यहाँ पे दो फैक्टर, दो अलग अलग फैक्टर ट्रीज दिया है फॉर सिक्सटी, सिक्सटी के लिए, सिक्सटी के लिए यहाँ फैक्टर ट्री दिया है, यहाँ पे भी सिक्सटी के लिए फैक्टर ट्री दिया है। राइट द मिसिंग नंबर्स, मतलब यहाँ पे जो मिसिंग नंबर है, मतलब जो दिया नहीं है नंबर, वो नंबर आपको भरना है। तो जहाँ जो नंबर दिया नहीं है मैंने उसमें यहाँ पे कलर कर दिया है, तो देखिएगा। तो फर्स्ट मैं करती हूँ, सिक्सटी दिया है तो यहाँ पे देखिए सिक्स और टेन दिया है, मतलब सिक्स इंटू टेन, मतलब सिक्स मल्टीप्लाई टेन करने से सिक्सटी आता है, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी। तो वैसे ही यहाँ पे देखिएगा सिक्स में ये वाला जो ब्रांच इसका, मतलब ये जो लाइन जा रहा है इसका, उन दोनों को मल्टीप्लाई करने से ये नंबर बनना चाहिए, उसके ऊपर वाला नंबर। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से इसका ऊपर वाला नंबर क्या है, ये, तो ये बनना चाहिए। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से ये नंबर बनना चाहिए। तो यहाँ पे मिसिंग नंबर है, तो यहाँ पे सिक्स दिया है, यहाँ पे टू दिया है, तो टू से क्या मल्टीप्लाई करने से सिक्स आएगा। तो आपको पता है टू का टेबल आपको आता है, तो टू के टेबल में कहाँ पे सिक्स आता है, हम लोग चेक करेंगे। टू थ्री जा सिक्स आता है, two into three, two multiply three is equal to six. तो यहाँ पे देखिए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। तो देखिए यहाँ पे टू दिया है, यहाँ पे सिक्स दिया है, ये वाला सिक्स, तो यहाँ पे क्या है थ्री, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया थ्री। तो वैसे ही यहाँ पे दिया है फाइव के टेबल में टेन कहाँ आता है, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन। तो देखिए यहाँ पे टू जा आता है, तो यहाँ पे आंसर हुआ टू, यहाँ पे हुआ थ्री। I hope आपको समझ आ गया होगा। मैं बी का करती हूँ, कुछ अगर डाउट है तो आपका बी में शायद क्लियर हो जाएगा, अगर क्लियर नहीं होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। ओके, तो यहाँ पे सिक्सटी दिया है, सिक्सटी का फैक्टर क्या है, थर्टी है और एक मिसिंग है, तो थर्टी से क्या मल्टीप्लाई करने से सिक्सटी आएगा, थर्टी से क्या मल्टीप्लाई करने से सिक्सटी आएगा। तो हम लोग थर्टी का टेबल लिख सकते हैं, थर्टी वन जा थर्टी, नहीं तो हम लोग और एक चीज कर सकते हैं। और एक चीज किया, देखिए यहाँ पे थर्टी दिया है, मल्टीप्लाई दिया है, अगर हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा किस नंबर से थर्टी मल्टीप्लाई करने से सिक्सटी कहाँ आता है। तो सिक्सटी डिवाइडेड बाय थर्टी, तो जीरो जीरो यहाँ पे कैंसिल हो गया, थ्री के टेबल में टू जा, मतलब थर्टी इंटू टू सिक्सटी। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी two, thirty in multiply two is equal to sixty. तो यहाँ पे देखिएगा, अगर आपको ये वाला क्लियर समझ नहीं आया मैं डिवाइड क्यों हुआ ये, तो आप टेबल भी लिख सकते हैं। थर्टी से क्या मल्टीप्लाई करने से सिक्सटी आएगा, थर्टी टू जा सिक्सटी। तो वैसे ही टेन, टेन से क्या मल्टीप्लाई करने से थर्टी आएगा, तो ten into one ten, ten into two twenty, ten into three thirty. तो यहाँ देखिए थर्टी आ रहा है, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी थ्री। तो वैसे ही टेन दिया है, अब टेन में तो कोई भी नंबर नहीं दिया, हम लोग कैसे करेंगे, दोनों मल्टीप्लिकेशन नहीं दिया। तो इसमें देखिए फैक्टर ट्री में टेन का फैक्टर क्या है, टेन कहाँ पे आता है, टू फाइव ज़ा, टू इंटू फाइव करने से टेन आएगा। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया two multiply five is equal to ten. याद रखिएगा इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से यहाँ पे ऊपर वाला नंबर आएगा। तो I hope question number two आपको समझ आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री दिया है, which factors are not included in the prime factorization of a composite number. मतलब विच माने कौन सा, कौन सा factors are not included in the prime factorization, मतलब कौन सा फैक्टराइजेशन माने कौन सा factors prime factor, prime factorization में इंक्लूड नहीं होता, मतलब नहीं होता। प्राइम फैक्टराइजेशन में कौन सा फैक्टर नहीं होता ऑफ अ कंपोजिट नंबर, माने ऐसा कौन सा फैक्टर है जो कंपोजिट नंबर में होता है, प्राइम फैक्टराइजेशन में नहीं होता। तो प्राइम फैक्टराइजेशन कंपोजिट नंबर मैंने आपको पढ़ा है, prime fact, prime number, prime composite number. Prime number क्या होता है? प्राइम नंबर होता है जिसमें वन आता हो और वो नंबर खुद आता हो इटसेल्फ, माने जो नंबर खुद आता हो। जैसे फाइव, फाइव का प्राइम, फाइव का फैक्टर्स क्या है, वन और फाइव, मतलब वन सब में आएगा और ये नंबर खुद आएगा। कंपोजिट नंबर में क्या होता है, वन आएगा और भी अदर नंबर्स आएंगे और वो खुद आएगा। तो इन दोनों में देखिए डिफरेंस क्या है, यहाँ पे देखिए वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे फाइव, ये नंबर खुद और यहाँ पे ये नंबर खुद और अलग भी नंबर है। तो इसमें क्या है, जो प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइजेशन में नहीं है और यहाँ पे है, तो ये देखिए ये दो नंबर, तो ये दो नंबर क्या है, टू और थ्री, लेकिन यहाँ पे तो नंबर दिया है, हमें नंबर इस क्वेश्चन में दिया नहीं है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, वो नंबर प्राइम फैक्टराइजेशन में नहीं होता, वो नंबर प्राइम फैक्टराइजेशन में नहीं होता जो वन, वन को छोड़ के और वो नंबर खुद को छोड़ के बाकी के जो नंबर हैं वो कंपोजिट नंबर में होते हैं। इसका मतलब one and the number itself, One and the number itself, मतलब वन और वो नंबर खुद, इटसेल्फ मतलब वो खुद, are not included in the prime factorization of a composite number. मतलब one and the number itself, मतलब वन, ये वन यहाँ का, ये one and the number itself, in number itself, ये दोनों। तो इसमें क्या है, प्राइम फैक्टराइजेशन में ऐसा कौन सा नंबर है नहीं है, तो यहाँ पे जो दिया है तो वन और the and the number itself are not included in the prime factorization of the composite number. मतलब यहाँ पे जो नंबर दिया है वन और फाइव को आर नॉट इंक्लूडेड, मतलब इसमें दिया है one and the, one and the number itself, one और वो नंबर खुद आर नॉट इंक्लूडेड, मतलब इंक्लूड नहीं होता कंपोजिट नंबर में, in the prime factorization of the composite number. मतलब जैसे ये एक्स्ट्रा का दो है, टू, वन वो खुद और इटसेल्फ, और ये एक्स्ट्रा दो, तो ये दोनों इंक्लूड नहीं होता। कंपोजिट नंबर में क्या होता है, कंपोजिट नंबर में दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं, मतलब वन को और वो नंबर खुद छोड़ के और बाकी भी फैक्टर्स होते हैं। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है। I hope question number two और क्वेश्चन नंबर थ्री आपको समझ आया होगा। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा मेरे से, और अपने फ्रेंड से शेयर करिए ये वीडियो। और अगर आपको पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करिए। Thank you.